कैसी थी वो नजर जो दिल में।
वो इतनी खूबसूरत थी कि एक बार देखने पर लोग उन्हें पलट कर जरूर देखते थे। बड़ी बड़ी आंखें और इंडियन ट्रेडिशनल चेहरा, मुझे प्यार में हंसी सी ने कोई अप्सरा सामने खड़ी हो।
सोमवार को हम मिले, मंगलवार को नैन।
आज हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड की बेहद खूबसूरत और टैलेंटेड Actress Sulakshana pandit की। यह एक प्रशिक्षित गायिका थी जिनके खानदान में बड़े बड़े शास्त्रीय गायक और म्यूजिक डायरेक्टर भी हुए और इन्होंने गायकी में फिल्म फेयर का बेस्ट फीमेल सिंगर अवार्ड भी अपने नाम किया। दिलकश और मोहकदाओं वाली सुलक्षणा अपने नाम के जैसे ही शांत और स्वामी मानी जाती थी। ये एक प्रतिष्ठित परिवार से थी और इनके पिता प्रताप नारायण पंडे जाने माने शास्त्रीय गायक थे। सुप्रसिद्ध गायक पंडित जसराज इनके सगे चाचा थे। एक और चाचा वसंत कुमार पंडित जाने माने राजनेता थे। इनके तीन भाई मंधीर, जतिन और ललित और बहन विजेता पंडित फिल्म और संगीत जगत में अच्छा खासा नाम कमा चुके हैं। आइए डालते हैं इनके करियर और जीवन पर नजर। सुलक्षणा का जन्म 12 जुलाई उन्नीस सौ चौवन को छत्तीसगढ़ के रायगढ़ में हुआ था। इनका परिवार मूल रूप से हरियाणा से था। सुलक्षणा संगीत घराने से ताल्लुक रखती थी और यही कारण था कि ये भी एक बेहतरीन गायिका बनी। कम ही लोग जानते हैं कि सुलक्षणा ने मात्र 9 साल की उम्र में गाना शुरू कर दिया था।
जब आती होगी याद मेरी, तेरा दिल तो।
शुरुआत में यह स्टेज शो करती थी। फिल्मों में सुलक्षणा का सिंगिंग करियर उन्नीस सौ सड़सठ में आई फिल्म तकदीर से शुरू हुआ। इस फिल्म में इन्होंने लता मंगेशकर के साथ साथ समंदर पार से गाना गाया था। बाद इन्होंने कई फिल्मों में बतौर प्रिय बैक सिंगर अपनी आवाज दी थी। 1975 में आई फिल्म उलझन में इन्हें गायिका के साथ साथ अभिनेत्री बनने का मौका मिला। ये एक मिस्ट्री ट्रेलर फिल्म थी और इसमें उनके ऑपोजिट हीरो थे Sanjeev kumar. सुलक्षणा एक्टिंग में नहीं थी, लेकिन Sanjeev kumar ने उन्हें काफी सपोर्ट किया। सुलक्षणा उनसे बेहद प्रभावित हुए और उन्हें अपना दिल दे बैठ। इसके बाद sulakshana pandit के लिए फिल्मों के दरवाजे दो दिशाओं में खुल गए। उन्होंने बतौर Actress 30 फिल्मों में अभिनय किया।
इस दुनिया में जीना है, इस दुनिया में मरना है।
उन्हें फिल्म संकल्प के गाने तू सागर है के लिए बेस्ट फीमेल सिंगर का फिल्म फेयर अवार्ड मिला। अस्सी के दशक में उनकी कई फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर तहलका मचा दिया। इस दौर की उनकी प्रमुख फिल्में थी गरम खून, वक्त की दीवार, चेहरे पर चेहरा, धर्म कांटा और बैरिस्टर। इनमें ऐसी कई फिल्मों में अपने किरदार के लिए प्लेबैक सिंगिंग भी उन्होंने खुद ही किया था। मंच कहीं कोई मिल जाए। हालांकि उन्नीस सौ सत्तासी में आई फिल्म गोरा और उन्नीस सौ अट्ठासी में आई फिल्म दो वक्त की रोटी उनकी अभिनीत आखिरी फिल्में थी, लेकिन इन फिल्मों की शूटिंग एक पहले ही हो चुकी थी। अपनी आखिरी फिल्मों में भी उन्होंने Sanjeev kumar के साथ ही काम किया था। उन्नीस सौ पचासी में हुई Sanjeev kumar की मृत्यु के बाद उन्होंने फिल्मों में अभिनय करना छोड़ दिया, हालांकि गाना जारी रखा। इसका कारण यह माना जाता है कि उनका परिवार कई पीढ़ियों से गीत संगीत से जुड़ा था और उनके भाई बहनों ने कम से कम इस क्षेत्र में उनका हौसला बनाए रखा था। एक गायिका के तौर पर sulakshana pandit ने साठ, सत्तर और अस्सी के दशक में हिंदी, मराठी व पंजाबी भाषाओं के कुल अठहत्तर फिल्मों में आवाज दी थी। sulakshana pandit के जीवन में Sanjeev kumar का विशेष स्थान था। दरअसल Sanjeev kumar जिस शालीनता से उनकी पहली फिल्म में उनसे मिले थे वो उन्हें बेहद प्रभावित कर गया था। सुलक्षणा उन्हें अपना सब कुछ मानती थी, लेकिन Sanjeev kumar इस रिश्ते को अपनाने के लिए तैयार नहीं थे। Sanjeev kumar ने सुलक्षणा को कई बार समझाया कि वो उनके चक्कर में न पड़े, लेकिन Actress खुद को उनसे दूर नहीं रख पाती थी। सुलक्षणा चाहती थी कि Sanjeev kumar उनसे शादी कर ले,
मेरी जिंदगी के साथ ये खिलवाड़ तुमने क्यों किया? जवाब दो, क्यों किया?
लेकिन संजीव उन्हें दोस्त की तरह रखना चाहते थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Sanjeev kumar हेमा मालिनी पर फिदा थे और उनके इनकार के बाद किसी और को अपना दिल नहीं दे पाए। Sanjeev kumar ने जब शादी के लिए मना कर दिया तो सुलक्षणा को बहुत धक्का लगा और वो डिप्रेशन में आ गई। सुलक्षणा इस दूरी का झेल रही थी कि तभी 6 नवंबर 1950 को 47 साल की उम्र में दिल का दौरा पड़ने से Sanjeev kumar का निधन हो गया। इस हादसे ने सुरक्षा को इतना गहरा धक्का पहुंचाया कि वो अपना मानसिक संतुलन खो बैठे।
आज पहली बार हुआ जीवन से प्यार, जीवन से प्यार।
उन दिनों मीडिया को दिए एक इंटरव्यू में विजेता पंडित ने बताया था कि दीदी पागल नहीं हुई थी, बल्कि Sanjeev kumar ने जब शादी करने से मना कर दिया तो डिप्रेशन में चली गई थी।
विजेता ने बताया कि Sanjeev kumar दीदी से इसलिए शादी नहीं करना चाहते थे क्योंकि उन्हें हार्ट की बीमारी थी और वो जानते थे कि उनकी मौत कभी भी हो सकती है। ऐसे में वो दीदी की जिंदगी बर्बाद नहीं करना चाहते थे। दीदी और Sanjeev kumar दोनों ही एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। हालांकि कुछ साल पहले दिए मीडिया को दूसरे इंटरव्यू में विजेता ने Sanjeev kumar पर आरोप लगाया कि Sanjeev kumar ने उनकी बहन को धोखा दिया था। इस वजह से उनकी दीदी अपना मानसिक संतुलन खो बैठी थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सुलक्षणा की हालत इतनी खराब हो गई थी कि वो अपनों को पहचान भी नहीं पा रही थी। दुनिया से जाने के बाद सुलक्षणा का मानसिक कष्ट बढ़ता ही गया और एक समय ऐसा भी आ गया कि उनके पास कोई काम नहीं था और पैसे की कमी के चलते उन्हें अपना घर तक बेचने की नौबत आ गई। तब एक्टर जितेंद्र ने उनकी मदद की थी। 1979 में फिल्म खानदान में सुलक्षणा ने जितेंद्र के साथ काम किया था और वो उनके अच्छे दोस्त बन गए थे।
इस दुनिया में जीना है, इस दुनिया में मरना है।
एक रिपोर्ट के मुताबिक सुलक्षणा 2006 से अपनी बहन विजेता पंडित के साथ ही रह रही है। हालांकि एक बार बाथरूम में गिरने की वजह से उनकी हिप बोन टूट गई और इस वजह से वो आज भी ठीक से चल नहीं पाती। वो अपने कमरे में अलग रहती है और दूसरों से बिल्कुल भी नहीं मिलती। सुलक्षणा को आखिरी बार पब्लिकली विजेता के दिवंगत पति म्यूजिक डायरेक्टर आदेश श्रीवास्तव की मौत के बाद उनकी प्रार्थना सभा में देखा गया था। sulakshana pandit की अब तस्वीरों को देख करके शायद आप यकीन भी नहीं कर सकते कि वो वही खूबसूरत Actress हैं जिन्हें देख करके कभी लोगों की धड़कनें रुक जाती थी। हमारी यही प्रार्थना है कि sulakshana pandit जल्दी स्वस्थ हो जाए और बाकी का जीवन खुशहाल बिताए। तो दोस्तों, आपको आज का हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही sulakshana pandit से जुड़ी कोई और जानकारी आपके पास हो तो कमेंट के माध्यम से सुलक्षणा के दूसरे फैंस तक जरूर पहुंचाएं। तो अगले वीडियो में किसी और बेबाक बॉलीवुड की के साथ आपसे फिर होगी मुलाकात।